हे दोस्तों, मेरे इस चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपसे N S Bendre, नारायण श्रीधर बेंद्रे जी के बारे में चर्चा करूंगी। नारायण श्रीधर बेंद्रे जी की अगर कला के बारे में मैं आपसे चर्चा करती हूँ तो सबसे पहले मुझे याद आता है कि ये कश्मीर के दृश्यों का इन्होंने स्टार्टिंग में चित्रांकन किया था। इन्होंने अमेरिका जाकर सिरेमिक्स और ग्राफी की शिक्षा भी प्राप्त की थी। इन्होंने यथार्थवादी छाया पद्धति में भी काम किया। ये गोगिन की कला से भी प्रभावित थे। इन्होंने बहुत, मतलब इन्होंने नए नए प्रयोग किए थे। N S Bendre जी के बारे में अगर इसी डिटेल में मैं चर्चा करती हूँ कि N S Bendre जी का जन्म 1910 में इंदौर में हुआ था, एमपी में हुआ था। ये एक ब्राह्मण, मध्यम वर्गीय ब्राह्मण परिवार से ताल्लुक़ रखते थे। इनके पिता इंदौर के ब्रिटिश रेजिडेंट के कार्यालय में क्लर्क थे। बेंद्रे जी को बचपन से ही कला बनाने में रुचि थी, कला करने में रुचि थी, क्योंकि ये अपनी मदर को देखते थे कि वो फोक आर्ट करती थी, जैसे हमारे घरों में लेडीज़ बनाती हैं, दीवारों पे चित्र बनाती हैं, धरती पे बनाती हैं, कुछ अल्पना बनाती हैं, कहीं मधुबनी जिस तरह से फोक आर्ट बनाई जाती है या अल्पना बनाई जाती है या नाग पंचमी के दिन हम लोग बना देते हैं, देवोत्थान वाले दिन बनाते हैं, तो इनकी मदर भी ऐसे ही बनाती थी और इनको उसी को देखकर इनके मन में जिज्ञासा होती थी कि मैं भी पेंटिंग्स करूँ। लेकिन इनके फादर की थिंकिंग अलग थी। इनके फादर सोचते थे कि ये एक ये पेंटिंग्स बनाना अमीरों का शौक होता है। तो बेंद्रे जी ने इंटर की परीक्षा उत्तीर्ण करने के बाद इंदौर की जो रियासत थी, इन्होंने उनको अपनी इच्छा के अनुसार भविष्य में कला पढ़ाने, कला पढ़ने और कला के बारे में नॉलेज करने की निःशुल्क शिक्षा प्राप्त करने के लिए अनुमति दे दी। इसके लिए उन्हें सामान भी प्रदान किया गया। जब इन्हें वहां से अनुमति प्राप्त हुई तो इन्होंने इन्होंने इंदौर के जो राजकीय कला विद्यालय था उसमें इन्होंने एडमिशन ले लिया। वहां के उस समय प्रधान शिक्षक थे देवलालीकर जी। देवलालीकर जी इनके गुरु बने, उनसे ही इन्होंने शिक्षा प्राप्त की। देवलालीकर जी की पढ़ाने की टेक्निक थोड़ी अलग थी, सभी लोगों से थोड़ी अलग थी, क्योंकि वो अपने स्टूडेंट्स से सूर्य के, शाम के, सुबह के, दोपहर के, बाहरी वातावरण के, बाहरी स्थानों के चित्र बनवाया करते थे। उनके ये चित्र बना बनवाने का सिर्फ एक ही ध्येय था कि वे अपने स्टूडेंट्स को प्रकाश के बदलते हुए रंगों के प्रभाव समझ में आ जाएं। सिर्फ यही ध्येय था उनका अपने स्टूडेंट से सुबह, शाम, दोपहर बाहरी वातावरण के चित्र बनवाने का। देवलालीकर जी समटाइम्स कभी-कभी पेंटिंग्स की प्रदर्शनी भी लगाया करते थे, एग्जीबिशन लगवाया करते थे।
जिससे स्टूडेंट्स को नई चीज़ों की और नई प्रगति की नॉलेज हो जाए, इसलिए वो लगवाया करते थे। उस समय शिक्षा, उस समय जो शिक्षा प्रदान की जाती थी वो लंदन की रॉयल एकेडमी पर बेस्ड होती थी। ये आप लोग जानते हैं क्योंकि देवलालीकर जी, रविन्द्रनाथ टैगोर, अवनींद्रनाथ टैगोर, नंदलाल बसु, ये सब जी चित्रकार जो हुए थे, इन सबने जो शिक्षा प्राप्त इन सबको मिली थी, शिक्षा प्राप्त की थी इन्होंने, ये यूरोपीय पद्धति में शिक्षा प्राप्त की थी। ये तो अब आई है भारतीय पद्धति, जब अवनींद्रनाथ टैगोर जी के बहुत प्रयत्न करने के पश्चात। तो अब मुझे इन्हीं की यहीं से एक बात याद आती है कि इन्हों एक दिन की बात है कि ये अपने दोस्तों के साथ अजंता के बारे में इन्होंने काफ़ी कुछ सुन रखा था। तो ये साइकिल पर एक दिन अजंता की दृश्यों का दर्शन करने के लिए साइकिल पर भी सवार होकर चल दिए और काफ़ी मतलब यात्रा करने के बाद, साइकिल चलाने के बाद ये अजंता पहुँचे। और लेकिन वहाँ के जब अजंता के चित्र इन्होंने देखे तो अजंता के चित्र इनकी आंखों को अच्छे नहीं लगे, अजंता के चित्र इन्हें भाए नहीं, क्योंकि ये जो शिक्षा प्राप्त कर रहे थे वो पश्चिमी शैली से अभ्यास अभ्यास कर रहे थे, क्योंकि पश्चिमी शैली में नॉलेज ले रहे थे, पश्चिमी शैली की शिक्षा प्राप्त कर रहे थे, और अजंता के जो चित्र थे वो पुरानी शैली पे बेस्ड थे, वो भारतीय संस्कृति पे बेस्ड थे, लेकिन इनकी शिक्षा जो थी वो यूरोपीय पद्धति पे बेस्ड थी, तो इसीलिए उन्हें उन्हें अच्छे नहीं लगे। 1933 में आगरा से बीए करने के बाद 1934 में ये बम्बई कला विद्यालय जे जे आर्ट जो स्कूल है जिसके बारे में हम जानते हैं, वहाँ आ गए। उसमें उसमें आकर इन्होंने एडमिशन लिया और डिप्लोमा किया। यही अब मैं आपको एक चीज़ आपको मैं बताना चाहती हूँ, जो मैं आपको अभी स्टार्टिंग में दो पेंटर्स के बारे में चर्चा कर रही थी, वो मैं आपके बारे में आज मैं अभी मैं आपको बताती हूँ कि देखिए, एम एफ हुसैन थे और और बेंद्रे जी थे। बेंद्रे जी ने शिक्षा प्राप्त की देवलालीकर जी से और इंदौर से। वहीं एम एफ हुसैन ने भी देवलालीकर जी से शिक्षा प्राप्त की और इंदौर से शिक्षा प्राप्त की। 1915 में उनका जन्म हुआ और 1910 में इनका जन्म हुआ। वो भी वहाँ से शिक्षा प्राप्त करने के बाद मुंबई आ गए थे। बेंद्रे जी भी मुंबई आ गए थे। इन्होंने भी जे जे आर्ट स्कूल में एडमिशन लिया और डिप्लोमा किया। उन्होंने भी जे जे आर्ट स्कूल में एडमिशन लिया और डिप्लोमा किया। इसके बाद इन्होंने भी फिल्मों में हाथ आजमाया, उन्होंने भी फिल्मों में हाथ आजमाया, उन्होंने भी पेंटिंग पेंट पोस्टर काफ़ी बनाए। लेकिन अब यहाँ मैं सिर्फ बेंद्रे जी पर आती हूँ। उन्हें तो बाद में पिकासो जी ने अपनी प्रदर्शनी एग्जीबिशन के साथ शामिल कर लिया, उनका नाम हो गया। बेंद्रे जी का सफ़र स्टार्ट हुआ अब कि बेंद्रे जी ने जब ये मुंबई में जे जे आर्ट स्कूल से पढ़ रहे थे तो उन्होंने डिप्लोमा प्राप्त करने के लिए करने से पहले ही इन्होंने बेंद्रे जी ने पेंटिंग्स बनाई थी और वहाँ एक वार्षिक प्रदर्शनी आयोजित की जाती थी। तो उस वार्षिक प्रदर्शनी में इन्होंने अपनी पेंटिंग्स भी रखी और उस पेंटिंग का और इन्हें उस पेंटिंग के लिए रजत पदक प्राप्त हुआ और उस पेंटिंग का शीर्षक था जिसके लिए इन्हें रजत रजत पदक प्राप्त हुआ था, उस पेंट घुमक्कड़, उस पेंटिंग का शीर्षक था। उस पेंटिंग के लिए इन्हें रजत पदक पदक प्राप्त हुआ था। इन्होंने इस पेंटिंग में अपने भाई को जिप्सी के वेश में चित्रित किया था। इस प्रदर्शनी में इन्होंने अपना एक दृश्य चित्र भी लगाया था, जिसके लिए भी उन्हें काफ़ी प्रशंसा मिली थी और पुरस्कार भी प्राप्त हुआ था, जिससे इनका आत्मविश्वास बढ़ा और इन्होंने चित्रकला को अपना जीवन का लक्ष्य बना लिया था। अब मैं यहाँ आपको एक चीज़ बताना चाहती हूँ कि लोग कहते हैं कि ये अब मैं कह मैं ही कह रही हूँ कि ये मुंबई के कलाकार थे। मुंबई के कलाकार, अब मुझे ये बताने की शायद आपको ज़रूरत नहीं होगी कि ये मुंबई के कलाकार क्यों या एम एफ हुसैन मुंबई के कलाकार क्यों कहे जाते हैं। इन्होंने जब जे जे आर्ट कॉलेज से या या ये मैं बोलूँ कि एम एफ हुसैन जी जे जे आर्ट कॉलेज से जब ये शिक्षा प्राप्त कर रहे थे तो वहाँ जब प्रदर्शनियाँ लगाई जाती थी तो वहाँ अपने चित्र भी ये लोग भेजा करते थे। तो वो मुंबई के ही कलाकार बोले जाएंगे क्योंकि वो मुंबई में रहकर मुंबई में ही सीख रहे थे, मुंबई की ही पढ़ाई कर रहे थे, मुंबई में ही अपने एग्जीबिशन में अपने पेंटिंग्स लगा रहे थे, तो मुंबई के कलाकारों की गिनती में ही गिने जाते हैं। इन्होंने 1935 में, ये 1934 तक की बात मैं बता रही हूँ, अब मैं 1935 की बात करती हूँ जब इन्होंने दूसरी जब वार्षिक प्रदर्शनी लगी, नेक्स्ट जो 1935 की प्रदर्शनी लगी वार्षिक, तो इन्होंने अपना चित्र दूसरा भी भेजा जिस चित्र का नाम था गली का आकर्षण, और इसके लिए भी इन्हें रजत पदक के साथ साथ राज्यपाल का पुरस्कार भी प्राप्त हुआ। दोनों पुरस्कार इन्हें प्राप्त हुए, एक तो रजत पदक तो पिता प्राप्त हुआ ही हुआ, उसके साथ राज्यपाल का पुरस्कार भी प्राप्त हुआ। और इन्होंने बहुत से दृश्य चित्रों का चित्रांकन भी किया। लेकिन इनकी एक इच्छा थी कि इन्हें बंबई की उस वार्षिक प्रदर्शनी से इन्हें स्वर्ण पदक चाहिए था, लेकिन इससे पहले ये कलकत्ता से स्वर्ण पदक ले चुके थे, लेकिन फिर भी इनकी जिज्ञासा, इनकी कहते हैं ना भूख खत्म नहीं हुई थी, क्योंकि इन्हें बंबई की आर्ट सोसाइटी से लेना था स्वर्ण पदक, और इसके लिए इन्होंने दोबारा से तैयारियां शुरू कर दी और आखिरकार इन्हें बंबई से स्वर्ण पदक प्राप्त हुआ था 1941 में। बंबई से आर्ट सोसाइटी से इन्हें स्वर्ण पदक मिला। इसके बाद ये 1936 में ही कश्मीर की तरफ अपने दोस्त के साथ कश्मीर की तरफ रुक गए थे। जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया था कि इन्होंने कश्मीर के दृश्यों का चित्रांकन भी किया, काफ़ी स्केच भी बनाए हैं। तो जब ये कश्मीर गए थे तो इन्होंने कश्मीर के चित्र काफ़ी वहाँ बनाए थे, स्केच वहाँ बनाए थे। और इन्हें वहीं कश्मीर में पहले एक ऐसे कलाकार थे जो बाहर के थे और इन्हें, क्योंकि ये कश्मीर के कलाकार नहीं कहे जाते थे क्योंकि ये अलग के अलग यहाँ से गए हुए कलाकार थे, तो इन्हें वहाँ कश्मीर में दर्शनार्थी संघ का सदस्य मनोनीत किया गया था, क्योंकि इनकी जो पेंटिंग्स थी वहाँ स्वीकृत हुई थी। और वहाँ उन्होंने एक कलाकार के रूप में और एक पत्रकार के रूप में उन्नीस सौ उनतालीस तक काम किया था और उसके बाद ये वापस लौट आए थे। इन्होंने अमेरिका की तरफ भी रुख किया और अमेरिका गए और अमेरिका जाने के बाद इन्होंने वहाँ ग्राफिक और सिनेमिक पद्धति में काम सीखा था। अब मैं वहाँ उन्होंने जब अमेरिका में जाकर ग्राफिक पद्धति में काम सीखा, इससे पहले मैं आपको एक चीज़ जो मैं आपको बताना बताना चाहती हूँ वो ये है कि जब 1945 में जब ये इन्हें 1945 की बात है, जब इन्हें शांति निकेतन से बुलावा, इन्हें निमंत्रण आया था, बुलावा आया था, तो ये शांति निकेतन भी गए थे। जब ये शांति 1945 की बात है ये कि जब ये शांति निकेतन गए और वहाँ इन्होंने मुंबई के कलाकार या इंदौर के कलाकार, इन्होंने अलग-अलग कलाकारों के साथ काम किया। उन्होंने बहुत कुछ सीखने को भी मिला, क्योंकि जब कोई किसी के साथ काम करता है तो किसी की कुछ और भी क्वालिटी होती है जो वो सीखता है। तो इन्होंने बहुत नंदलाल बसु हों, चाहे रामकिंकर बैज हों, या मैं बोलूँ विनोद बिहारी मुखर्जी हों, इन्होंने सबके साथ, सबसे ये प्रभावित हुए, सबके साथ काम किया, सबसे काम सीखे। और शांति निकेतन के बाद 1946 में ये आर्ट सोसाइटी ऑफ इंडिया यानी बम्बई की आर्ट सोसाइटी के पटेल ट्रॉफी इन्हें प्रदान की गई और इनको वहाँ का सभापति नियुक्त कर दिया गया। अब इनकी लाइफ यहाँ से टर्न लेती है कि ये इसके बाद विदेश चले गए थे, अमेरिका गए थे। उन्नीस सौ सैंतालीस की आई थिंक ये बात है कि जब ये अमेरिका गए थे और इन्होंने वहाँ जाकर बहुत से संग्रहालय में, एक्चुअली वहाँ बहुत अच्छे अच्छे संग्रहालय हैं, मैंने खुद भी देखे हैं। लूव्र संग्रहालय भी मैं गई हुई हूँ, इतना बड़ा संग्रहालय है पेरिस में कि वहाँ मैंने मोनालिसा भी देखी, वहाँ इतनी पेंटिंग्स लियोनार्डो दा विंची की, विदेशी जितने भी कलाकार हैं उनकी मूर्तियाँ, कि मैं खुद भाव विभोर हो गई थी। मेरा आने का मन नहीं था, लेकिन वहाँ वहाँ टाइम लिमिटेड था, पूरा दिन वो इतनी बड़ी संग्रहालय था कि मेरा पूरा दिन निकल गया, लेकिन मैं पेरिस में कहीं और नहीं घूम पाई। और मैंने वही, क्योंकि मैं खुद ही, कोई शब्द नहीं है मेरे पास, मैं क्या बोलूँ, इतनी सुंदर पेंटिंग्स थी। तो ये भी घूमे थे और इन्होंने भी वहाँ कई संग्रहालयों में भ्रमण किया, काफ़ी कुछ सीखा, सीखने को मिला। न्यूयॉर्क में इन्होंने अनेक प्रदर्शनियाँ आयोजित की और ये अपने जो भारत से चित्र जो काफ़ी कुछ ले गए थे चित्र, वहाँ इन्होंने वहाँ सेल कर दिए। इन्होंने वहाँ की एक आर्टिस्ट पत्रिका है, उस पत्रिका में इन्होंने इनकी एक चित्र छपा था। ये बहुत बड़े सम्मान की बात थी कि विदेशी चित्रकारों विदेशी चित्रकारों के बीच में, विदेशी पत्रिका में, विदेशी लोगों के बीच में एक भारतीय भारतीय कलाकार की पेंट पेंटिंग्स छप रही है। ये बहुत सम्मान की बात थी। इन्होंने वहाँ विदेशों में बहुत एग्जीबिशन लगाई, बहुत नॉलेज ली। जब वे विदेश से बाहर आए, मतलब इंडिया वापस आए, तो इन्होंने 1950 में बड़ौदा के जो ललित कला संकाय के ये चित्रकला विभाग के इन नियुक्ति हो गई थी इनकी, बेंद्रे जी की वहाँ नियुक्ति हुई। That means ये स्टूडेंट्स को पढ़ाने का काम मिला। अब स्टूडेंट्स को वहाँ, अब सोचिए जब बंदे को इतनी नॉलेज होने के बाद ये स्टूडेंट्स को कैसे पढ़ाते होंगे। तो ये जो अब मैं इनके अगर शिष्यों के बारे में चर्चा करती हूँ तो इनके शिष्य, इनके जो शिष्य थे, जैसे हिम्मत शाह इनके शिष्य थे, इनके शिष्य भी इनसे भी कहीं ज़्यादा टैलेंटेड निकले। मैं बताऊंगी कौन कौन से इनके शिष्य थे। इन्हें बड़ौदा ग्रुप का, इन्होंने अब हाँ शायद आपने ये पढ़ा भी होगा कि इन्होंने 1956 की बात है जब इन्होंने बड़ौदा ग्रुप का जो पेंटर्स का जो ग्रुप है उसका एक गठन का सूत्रपात किया था, गठन बनाया था, संगठन बनाया था कि पेंटर्स का बड़ौदा, जिसे हम बड़ौदा ग्रुप ऑफ पेंटर्स के नाम से जानते हैं। उन्नीस सौ नाइनटीन फिफ्टी नाइन की बात है कि बेंद्रे को ललित कला संकाय के डीन के पद पर नियुक्त कर दिए गए थे। ये बहुत फ्रीली होके काम किया करते थे, ये उसी में ट्रस्ट करते थे कि मैं बहुत फ्रीली होके काम करूं। तो बड़ौदा में बेंद्रे जी ने शिक्षण के साथ-साथ मार्गदर्शक की भी बहुत भूमिका निभाई। अब मैं इनके कला के साथ-साथ इनकी, इनके जो चित्रकार हैं, इनको जिन्होंने शिक्षा प्रदान की है उसके बारे में बताती हूँ। इन्होंने वैसे काफ़ी जगह पेंटिंग्स लगाई थी। इनके जो, इनके जो जैसे ज्योति भट्ट, शांति दवे, जी आर संतोष, रतिन परिमू हैं, विनोद शाह हैं, विनोद पटेल हैं, गुलाम मोहम्मद शेख हैं, हिम्मत शाह हैं, ये सब इनके स्टूडेंट थे, इनके शिष्य थे जिन्होंने इनसे शिक्षा प्राप्त की थी। अब इनका जो एक चित्र है सूरजमुखी का फूल, जेठ की दोपहर, इन्होंने काफ़ी बनाए थे चित्र। अब मैं ऑब्वियसली बनाए ही होंगे, लेकिन जो इनके सूरजमुखी।